हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स आज हम एक क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से chapter number six lines and angles से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर टू है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, अंत तक देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को भी शेयर करें। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। आप मेरे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां पर जाकर के देख लेना। चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं क्या पूछा गया है। Question number two, in figure 6.40 angle x is equal to 62 degree and angle XYZ is equal to 54 degree. If YO and ZO are bisectors of angle XYZ and angle XZY respectively of triangle XYZ, find angle OZY and angle YOZ. तो ये हमारा क्वेश्चन है और ये उसका फिगर है। सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें पूछा क्या गया है। तो सबसे पहले OZY ये वाला angle हमसे पूछा गया है और दूसरा YOZ, YOZ ये वाला angle. तो ये दोनों angle हमें बताने हैं यहाँ पर, ठीक है। तो चलो फिर शुरू करते हैं यहाँ पे solution. In triangle XYZ using angle sum property we have, देखो जो ट्रायंगल की angle सम प्रॉपर्टी है वो ये कहता है कि तीनों angle का सम 180 डिग्री के बराबर होता है, यानी कि angle sum of triangle is equal to 180 degree. So यहां पर क्या हो जाएगा, देखो angle x plus angle, uh, X Y Z और plus angle X Z Y is equal to 180 degree, ठीक है। अब यहां पर x की वैल्यू हमें 62 डिग्री दिया गया है, y की वैल्यू हमें 54 डिग्री दिया गया है और XZ हमें फाइंड करना है। अब आप पूछो कि सर XYZ क्यों फाइंड करना है, तो देखो अगर हम ये वाला angle नहीं फाइंड करेंगे तो फिर ये कैसे मिलेगा। तो पहले ये बड़ा वाला फाइंड करेंगे फिर छोटा वाला फाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखो इनको जब ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस 4 प्लस 2 6, 6 प्लस 5 11, ठीक है, is equal to X Z Y.
ये जीरो है, जाके कर ही लेगा, टेन माइनस सिक्स फोर हो जाएगा और सेवन माइनस वन सिक्स हो जाएगा और वन माइनस वन जीरो। तो angle X Z Y is equal to कितना आ गया, 64 डिग्री। ठीक है, वैसे तो अगर हम ओरली कैलकुलेट करें तो बहुत आसान है, क्योंकि ये पूरा एंगल 64 डिग्री है, एंगल बाइसेक्टर है, मतलब एंगल जो होगा वो हाफ हाफ में डिवाइड हो जाएगा, तो 64 का 32 32 हो जाएगा। ये वाला एंगल 54 डिग्री दिया है, एंगल बाइसेक्टर है YO, तो यहाँ पर हाफ हाफ हो जाएगा, यानी कि 27 27 हो जाएगा। लेकिन हमें इसे लिख के कैलकुलेट करना है, तो चलो फिर देखते हैं आगे। As ZO is a angle bisector of angle XZY, then we have, देखो आपको मैं एक पहले कुछ बता देता हूं। जैसे मान लो ये हमारा कोई एंगल है और यहां से कोई एंगल बाइसेक्टर है ये वाला, तो ये वाला एंगल अगर x है तो ये भी x होगा, ठीक। और मान लो ये जो पूरा एंगल है ये ए बी सी है, ठीक, और ये आपका O है, तो जो ए बी सी होगा वो x प्लस x के होगा, और चूंकि क्या है x x सेम सेम है तो ये हो जाएगा 2x। Angle A B C is equal to two x, और अगर हम x की वैल्यू फाइंड करें तो ये हो जाएगा one by two angle A B C. ये देखो 2 इधर है तो बट्टे में चला जाएगा, उधर डिवाइड में चला जाएगा, मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके कैसे हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो आप देखो ये छोटा वाला एंगल है और ये बड़ा वाला एंगल है, तो हमेशा जो छोटा वाला एंगल होगा वो बड़े वाले एंगल के हाफ होगा, आधा होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं यहां पर कह रहा हूं कि हम इसे यहां पर डायरेक्ट राइट करेंगे एंगल ये O Z Y is equal to one by two angle X Z Y. O Z Y हमें फाइंड करना था, ये बिल्कुल छोटा वाला है जो आधा वाला हिस्सा आएगा, और एक्स जेड वाई जो है पूरा वाला है, तो ये हो गया हाफ। अब हमें करना कुछ नहीं है, बस यहाँ पे वैल्यू रखना है, one by two into X Z Y की वैल्यू है 64, तो 64 डिग्री रख दिया हमने, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर। तो यहाँ से रिजल्ट कितना आ गया, जो रिजल्ट आ गया angle O Z Y is equal to 32 degree, कितना आ गया 32 degree. Similarly Y O is angle bisector of angle XYZ then we have, तो मिलेगा क्या वो देखो, यहाँ पर हो जाएगा, देखो ये वाला angle O Y Z, angle O Y Z is equal to one by two angle X Y Z. Angle X Y Z की वैल्यू हमें यहाँ पर दिया गया 54 डिग्री, तो ये हो जाएगा वन बाई टू इंटू 54 डिग्री, और टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, तो ये आ जाएगा angle O Y Z is equal to 27 degree. ठीक है, तो हमसे फिलहाल ये नहीं पूछा है, हमसे पूछा है ये, लेकिन ध्यान से देखो अभी हमने ओ जेड वाई फाइंड किया 32 डिग्री और अभी हमने ओ वाई जेड फाइंड किया 27 डिग्री। तो जब ये angle पता है, ये angle पता है, तो ये पता हो जाएगा by using angle sum property. तो पहले आप इतना राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। In triangle O Y Z using angle sum property we get, okay, तो देखो यहाँ पर मिलेगा क्या, एक तो angle O Y Z plus angle Y O Z plus angle O Z Y is equal to 180 degree. ठीक है, ये angle प्लस ये angle प्लस ये angle is equal to 180 degree होगा। ये ट्रायंगल की angle सम प्रॉपर्टी होता है। तो यहाँ पर हमें पता है ओ वाई जेड कितना है, 27 डिग्री प्लस ये तो हमें फाइंड करना है, इसकी वैल्यू है 32। ओके, देखो अगर हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो देखो 30 प्लस 20 50 हो जाएगा और 7 प्लस 2 9 हो जाएगा, यानी कि 59 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा angle Y O Z is equal to 180 degree minus 59 degree. ठीक है, इधर प्लस है, इधर आके माइनस हो जाएगा। तो angle Y O Z is equal to, देखो 0 है, कैरी लेगा 10, 10 माइनस 9 1, 7 माइनस 5 2 और ये 1 हो जाएगा। तो ये आंसर आ जाएगा 121 डिग्री। ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।